इस वीडियो में हम अपर लिंप मसल्स चार्ट करेंगे, कम्प्लीट चार्ट करेंगे इस मसल्स इस लेक्टर में सबसे पहले हैं पेक्टोरल डीजन के मसल्स यह पेक्टोरल डीजन और यह पेक्टोरल डीजन बनता है कलेविकल और स्कैपुला के मसल की अटेच्मेंट के बाद बनता है फिर है पेक्टरलिस माइनर मसल फिर रहता है सबकलेवियस मसल अब है अप्पर लेंग और वेल्टिबर कॉलम को अटेच्च कराने वादे मसल अप्पर लेंग और वेल्टिबर कॉलम को अटेच्च कराने वादे मसल इसमें जो मसल आते हैं वो हैं ट्रेपीजियस उसके बाद आता है लेटिसमस डारसाई फिर आता है लेटिर स्केपुली फिर आता है रूमबाइड माइनर फिर है रूमबाइड मेजर अब आ गया आता है स्केपुलर रीजन के मसल इसमें मसल आते हैं सुप्रास्पाइड़ इंफ्रास्पाइड़ तेरीज माइनर सब स्केपलर रूमबाइड रूमबाइड तेरीज मेजर अब आगे आता है और्म के मसल्स और्म के मसल्स के दो कमपार्टमेंट हैं एंटीर कमपार्टमेंट और पॉस्टीर कमपार्टमेंट यह है और्म के मसल्स इधर हम देखेंगे एंटीर कमपार्टमेंट anterior compartment को flexor compartment करते हैं और posterior compartment को extensor compartment anterior compartment को flexor compartment करते हैं इसमें जो मसद हैं ये हैं बाइसेप बरिकाई सेकेंड है बरिक्यालस थर्ड है कुरेको बरिक्यालस अब ये हो गया anterior compartment यानि flexor compartment अब आ गयाता है posterior compartment और उसे कहते हैं extensor compartment इसमें एक मसद है ये हैं ट्राइसेप बरिकाई अब इस ट्राइसेप बरिकाई के तीन हेड्स है थ्री हेड्स इसलिए से ट्राइसेप कहते हैं अब उन थ्री हेड्स में जो हैं एक को कहते हैं लॉंग हेड्स सेकेंड है लैटरल हेड्स और थर्ड है मीडियल हेड्स बाइसेप बरिकाई के दो हेड्स है एक लांग हेड्स और एक शार्ट हैड्स अब आते हैं फोर आर्म के मसल्स बर अब यह है फोर आर्म के दो कंपार्टमेंट हैं एक है एंटीर कंपार्टमेंट और एक है पुस्टीर कंपार्टमेंट अब interior compartment के दो group है, एक है superficial group और एक है deep group और इधर posterior compartment के भी दो group है, एक superficial group और एक deep group अब इनको बारी-बारी देखते हैं अब यह है four arm के muscles flexor compartment है, interior compartment सबसे पहले superficial group जो मसल आते हैं, वो है और निटर फ्लेक्सर पारपाई radialis फ्लेक्सर पारपाई radialis, FCR फिर है pomeris longus फिर आता है flexor digitorum superficialis flexor digitorum superficialis, FDS फिर आता है flexor carpae radialis, FCU यह मसल है superficial group के, interior compartment के मसल अब आता है deep group के मसल deep group के मसल में आते है flexor digitorum profundus flexor digitorum profundus फिर आता है flexor polisis longus flexor polisis longus फिर आता है peronator quadratus यह है superficial group और deep group के मसल आता है of flexor compartment यानि interior compartment of forearm अब आते हैं back of forearm इसके भी दो कुर्व ग्रॉप हैं सुपर्फिशल ग्रॉप और बी ग्रॉप यानि पॉस्टीर कॉमपार्टमेंट इसको कहते हैं इक्स्टेंसर कॉमपार्टमेंट आफ फॉर और सुपर्फिशल ग्रॉप के मस्सद हैं अब इंकोनियस सेकेंड है ब्रेकियो रिडियलिस थर्ड है एक्स्टेंसर कॉर्पाई रिडियलिस लंगस एक्स्टेंसर कॉर्पाई रिडियलिस लंगस एक्स्टेंसर कॉर्पाई रिडियलिस ब्रेविस फिर आता है एक्स्टेंसर डिजिटोरम फिर है एक्स्टेंसर डिजिटी मिनिमी पास्ट है extensor corporeal meres यह है superfacial group अब आते हैं deep group के मुसल पर deep group यह extensor compartment का deep group है अब इसमें जो मुसल आते हैं उनमें है एक है subinator second है abductor policies longus APL यह abductor है अब third है extensor policies brevis fourth है extensor policies longus अब last है extensor indices यह था deep group के muscle अब आते हैं hand के muscles पर hand के muscles के 5 group हैं सबसे पहले हैं यह है थिनार हाइपो थिनार इधर lembrical और यह bones के in between pomer introsi और इधर darsal introsi अब इन तमाम groups को हम डिसकस करें देखते हैं यह कौन से groups हैं muscles के सबसे पहले आता है थिनार ग्रूप थिनार मसल इस ग्रूप दे जो मसल हैं वो हैं अब डेक्टर polisies breves policies breves second है flexor polisies breves flexor polisies breves और थर्ड है opponent's polisies o से opponents और p से polisies opponents का मतलब है opposition और p का मतलब polisies का मतलब बता है thumb अब ये तीन गुरूप तीन मसल हो गए अब फूर्थ मसल है अड़क्टर पॉलिसिस अड़क्टर पॉलिसिस ये है अड़क्टर ये हो गए मसल थिनार मसल अब आते हैं हाईपो थिनार के मसल पर हाईपो थिनार के मसल में पहला मसल है अब जाक्टर डिगिटी मीनि-बी यह है अब जाक्टर और इसे में बी-डी से शो किया है सेकेंड है फ्लेक्सर डिगिटी मीनि-बी अब थर्ड है उपनिस डिगिटी मीनि-बी और लास्ट है पॉम्यरिस ब्रेविस यह हब है हाइपो थिनार के मसल अब आगे आता है लंबरीकल्स के मसल अब लंबरीकल्स के चार मसल है वन टू थ्री और फॉर लंबरीकल्स फर्स्ट सेकेंड थर्ड और फॉर्थ यह मसल है लंबरीकल्स के हैंड का फॉर्थ ग्रूप है पॉमर इंटिरोसी और यह पॉमर इंटिरोसी मसल जो इंटिरोसी यानि बिट्वीन दबॉन्स है यह कराते हैं अडक्शन और यह चार मसल दोते हैं और यह कराते हैं अडक्शन और यह कराते हैं इसलिए इनको पैड से यादर तेनल पांदर इंटिरोंसी अड़क्टर है अब फाइनल ग्रूप है डासल इंटिरोंसी ये भी चार मसल है यह करते हैं अबडक्शन इसलिए इनको अबडक्टर भी कहते हैं और इनको याद करने जो है वह अब फार पारे ग्रूर्ग यादर तेनल ऑब अबडक्शन करते हैं अब इनको इनकी रवियन करते हैं